अपना टाइम आएगा? जी, जब हम किसी बुरे समय से गुजर रहे होते हैं, बस एक ही चीज से हम अपने आप पोस समझा लेते हैं. ये अपना टाइम आएगा, लेकिन कब आएगा वो टाइम? हम अक्सर उस अच्छे टाइम के इंतिजार में रहते हैं. लेकिन क्या आपको पता है कि वो अच्छा टाइम आने के कुछ संकेत भी होते हैं, जिससे समझ कर और जान कर आप उसका लोपत उठा सकते हैं. आखिर क्या है वो संकेत, जिससे जान कर आप अपना हर काम सही तरीके से कर सकते हैं? कहते हैं दोस्तों कि हमारी जिंदगी में जब भी अच्छा या बुरा समय आने वाला होता है तो प्रकृति हमें संकेत जरूर देती है लेकिन कभी-कभी इन संकेतों को हम समझ नहीं पाते हैं क्यूंकि उन चीजों के बारे में हमें ज्यादा जानकारी नहीं होती है इसलिए आज हम वो संकेत ही आपको बताने जा रहे हैं जिससे आप जान पाएंगे कि अच्छा टाइम आ गया है सबसे पहले अगर रास्ते में कहीं जाते वक्त आपको अपनी दाई तरफ कोई बंदर, कुटा या साम दिखे तो ये संकेत है कि आपके पास धन आने वाला है इसलिए कहते हैं कि रास्ते में हो रही घटनाओं पर ध्यान देना बहुत जरूरी है और उसके हिसाब से भी काम करना बहुत जरूरी है अगर सुबा उठते ही आपको पूजा की नारियल की दर्शन हो जाएं तो इसका मतलब आप पर मा लक्षमी की किरपा होने वाली है इसलिए एक काफी शुब माना जाता है दोस्तों अब जो हम संकेत बताने जा रहे हैं वो तो आपके साथ बहुत बार हुआ भी होगा लेकिन इस संकेत को गलत तरीके से भी लिया जाता है मतलब इसता होना अशुब माना जाता है और यह संकेत है कि अगर आप किसी ज़रूरी काम के का संकेत होता है ऐसे में गाएं के घर आने पर उसे रोटी जरूर खिलाएं अगर आप किसी जरूरी आतरा पर जाने वाले हैं और घर से निकलते ही आपको याद आए कि आप कुछ समान भूर रहे हैं तो ये पुरा समेट टलने का संकेत माना जाता है ये संकेत तो आपके साथ काफी बार हुआ भी होगा कि यदि आपको रास्ते पर चलते चलते कोई सिक्का पड़ा मिल जाए तो समझ लीजिए उधार दिया हुआ पैसा आपको जल्द वापिस मिलने वाना है तो अगर आप से किसी ने उधार लिया है और आपके साथ ऐसा कोई संकेत हुआ है तो जरूर आपके पैसे वापिस आएंगे इसके अलावा ये आर्तिक स्थिती मजबूत होने और धनलाब होने का भी संकेत कहलाता है इस संकेत की बात करें तो ये संकेत आपने टीवी में जरूर देखा होगा लेकिन बेशक वहाँ तो कालपनी खोता है लेकिन अगर ये असल जिंदगी में हो तो शुप संकेत माने जाते हैं पूजा के दोरान यदि भगवान की प्रतीमा पर रखा हुआ पूल या पत्ता आपके सामने गिर जाए तो इसका मतलब होता है कि भगवान आपसे प्रसन है और जल्द ही आपकी मनो कामना पूरी होगी चलिए अब आखरी संकेत को समझ लेते हैं अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसी ही रोचक वीडियो को देखने के लिए देखते रहें प्रभुदर्शन